Hello friends, अस्सलामुअलैकुम, welcome back to my channel. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Friends, आज मैं आपके लिए नई रेसिपी लेकर आई हूँ। यह है गीला जवला। देखिए ये इस तरह का होता है और इसको लाकर मैंने अच्छे से 6 से 7 पानी से अच्छे से धोया है, एकदम क्लीन कर लिया है इसको। और अब हम इसकी चटनी बनाएंगे। और इसका जो पानी है पूरा हमें ड्रेन करके लेना है, तो इस तरह से हमें साफ़ अच्छे से करके रखना है। उसके बाद यहाँ पर देखिए ये है spring onions को भी मैंने बारीक बारीक चॉप कर लिया है। इसमें इसका स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। और जो हमने spring onions लिए थे उसी के ये प्याज है छोटे छोटे, इसको मैंने काट लिया है, 2 से 3 है ये। और कड़ी पत्ते हमें थोड़े से लेने हैं। 2 tomato लिए हैं, इसको बारीक चॉप कर लिया है। और बहुत सारा मैंने हरा धनिया भी यहाँ पे लिया हुआ है। और powder मसाले में 1.5 चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर है, आधा चम्मच cumin powder है, 1 चम्मच coriander powder है, हाफ टी स्पून मैंने turmeric powder लिया हुआ है, गरम मसाला है यहाँ पे आधा चम्मच, और आधा चम्मच मैंने नमक लिया हुआ है। और 1 चम्मच भर के मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट भी यहाँ पर ऐड किया है। और यहाँ पर देखिए इतने सारे मसाले हमें इतना सारे सब चीज़ें लगेंगी। तो गैस पे मैंने एक पैन रख दिया था, थोड़ा तेल ऐड कर दी उसके अंदर 2 से 3 चम्मच। उसको अच्छे से गर्म होने देना है। उसके बाद इसमें कड़ी पत्ता भी ऐड करना है। जैसे ही कड़ी पत्ता तड़तड़ रहा है उसके बाद में मैंने इसमें जो प्याज बारीक चॉप करके रखा हुआ था उसको ऐड कर दिया है। और प्याज को हमें हल्का सा सॉफ्ट करना है, ज़्यादा कच्चा भी नहीं रखना है, ना ही हमें ज़्यादा इसको लाल करना है, मीडियम रखना है हमें। और प्याज अच्छे से सॉफ्ट हो जानी चाहिए फ्रेंड्स। उसके बाद यहाँ पर हम इसमें थोड़ा सा नमक भी ऐड करेंगे ताकि हमारी जो प्याज है अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। यहाँ से 2 से 3 मिनट में हमारी प्याज अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगी। थोड़ा सा ढक्कन डाल के रखेंगे तो जल्दी सॉफ्ट होती है। तो यहाँ पर देखिए मैं हमारी प्याज हल्की हल्की सॉफ्ट हो गई है। इससे और 2 मिनट के लिए हमें अच्छे से भून लेना है। तो यहाँ पर देखिए मैं थोड़ा और भून रही हूँ उसको। इसके बाद हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट भी ऐड करेंगे। और अदरक लहसुन के पेस्ट को भी हमें अच्छे से भून लेना है। इसका जो कच्चापन होता है, इसमें जो एक स्मेल होती है वो जाने के लिए। अगर हम अदरक लहसुन का पेस्ट अच्छे से नहीं भुनेंगे ना फ्रेंड्स, इसमें टेस्ट नहीं आएगा। यहाँ पर टमाटर का जो हमने काट कर लिए थे उसको भी ऐड कर दिया है। और उसके बाद इसको भी हमें अच्छे से भून लेना है, अच्छे से सॉफ्ट कर लेना है।
टमाटर को सॉफ्ट होने के लिए 2 से 3 मिनट लगेंगे। जैसे टमाटर सॉफ्ट हो जाते हैं हम इसके अंदर पाउडर मसाले ऐड करेंगे और पाउडर मसाले को भी 1 से 2 मिनट के लिए अच्छे से भून लेना है। 2 से 3 मिनट में यहाँ पर टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। तो अब मैं इसमें जवला ऐड कर रही हूँ। जवले को छन्नी पे रखकर उसका पानी पूरा ड्रेन कर लेना। जब हम बाज़ार से जवले को लेकर आते हैं ना, तो जवला के अंदर बहुत सारा कचरा होता है, तो उसे अच्छे से साफ़ कर लेना है। अच्छे से इसको भून लेना। इसमें जो स्मेल होती है वो जाने के लिए इसे 1 से 2 मिनट के लिए इसको भूनना है। देखिए इस तरह से जवले का जो अंदर पानी है उसको सूखने तक उसको भून लेना। उसके बाद spring onion ऐड करके अच्छे से मिला लेना और फिर ढककर रखना। हमें अलग से एक्स्ट्रा पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती, क्योंकि जो spring onion है उसमें भी पानी है, वो पूरा बाहर निकल के आता है और जवला उसी के अंदर अच्छे से पक जाता है। तो फ्रेंड्स, अगर मेरे चैनल पे आप नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बाजू में जो बेल के आइकन है उसको ज़रूर क्लिक कीजिएगा। आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगी है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताना और अपने वैल्यूबल फीडबैक मुझे ज़रूर देते रहना और हमारे चैनल को आगे आने के लिए ज़रूर सपोर्ट करना फ्रेंड्स। तो यहाँ पर देखिए थोड़ा सा हरा धनिया जो मैंने लिया हुआ था उसको मैंने ऐड कर दिया है। और जवले को देखिए मैंने बहुत ही अच्छे से भून लिया था। अब मैं इस पर ढक्कन डालकर रख रही हूँ 2 से 3 मिनट के लिए, क्योंकि जवला 2 से 3 मिनट में ही पक जाता है। तो यहाँ पर देखिए हमारा जवला अच्छे से पक चुका है। सिर्फ हमें इसको थोड़ा सा और भूनना है। जितना हम भुनेंगे ना फ्रेंड्स, में बहुत ही अच्छा टेस्ट आ जाएगा। बिल्कुल भी इसमें पानी नहीं रहना चाहिए। ऐसे बहुत ही अच्छे से 2 से 3 मिनटों के लिए अच्छे से भून लेना है। तो जैसे जैसे भुनेंगे इसकी स्मेल ख़त्म होती जाएगी और ये बहुत ही टेस्टी बन जाता है। तो यहाँ पर 2 से 3 मिनट हमें अच्छे से भून लेंगे। उसके बाद ये राइस के साथ, चपाती के साथ, रोटी के साथ बहुत ही अच्छा लगता है। अगर आप इसे बना लेते ना तो मैं ज़रूर गारंटी देती हूँ कि 2 से 3 रोटी तो ज़रूर आप खाएंगे, इतनी अच्छी बनती है। और ये रोटी के साथ तो बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। तो देखिए अच्छे से भुनने के बाद अब मैं इसको प्लेटिंग करूँगी। तो ये रेसिपी आप ज़रूर बनाइएगा और इसका फीडबैक मुझे ज़रूर देना।
तो यहाँ पर देखिए हमारी डिलीशियस चटनी बनकर एकदम रेडी है खाने के लिए। आप इसे बनाइए, इंजॉय कीजिए और मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताना। और फ्रेंड्स, चैनल को ग्रो होने के लिए ज़रूर सपोर्ट कीजिए, ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, ज़रूर कमेंट कीजिए और ज़रूर ज़रूर लाइक कीजिएगा। तो देखिए डिलीशियस चटनी बनकर तैयार है। आखिर तक वीडियो देखने के लिए आपका दिल से शुक्रिया और अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। तो मिलती हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।